स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में, जहां पे मैं आपको बता रहा हूँ refrigeration system क्या होता है और ये कैसे काम करता है। तो refrigeration का मतलब ये होता है कि जो उष्मा होता है उस उष्मा को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना। तो जो refrigeration जो सिस्टम होता है ये आपका ac हो गया या फ्रिज हो गया, दोनों में सेम का सेम ही होता है। तो यहाँ पे देख सकते हो मतलब थोड़ा सा अंतर होता है। तो यहाँ पे जो हीट को होता है, हीट को एक जगह से दूसरी जगह पे यहाँ पर ले जाना है। तो जो ये तरीका, जिस तरीके से हम लोग एक जगह से दूसरी जगह हीट को ले जाएंगे उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं refrigeration करना या refrigeration system भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो मेनली जो होता है ये तीन प्रकार का होता है। तो पहला जो होता है ये होता है संचालन विधि होता है, ठीक है। और दूसरा जो होता है वो होता है सम्मोहन विधि, सम सम्मोहन विधि, और तीसरा होता है विकिरण विधि, ठीक है। तो ये जो तीनों तीनों जो मेथड है, ये तीनों मेथड से हम लोग उष्मा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक जगह से दूसरे जगह पे हम लोग इस चीज़ को कर सकते हैं। तो अभी बात करते हैं संचालन विधि की। तो संचालन विधि का नियम कुछ ऐसा होता है कि अगर ये मानो कि अगर हम किसी भी यहाँ पे जो रॉड है, अगर हम किसी भी रॉड को यहाँ पर एक बर्नर के जरिए यहाँ पर इसको हम लोग हीट करते हैं, तो ये हीट जो है यहाँ से हीट इधर से इधर से जाते हुए, हीट इधर से जाते हुए ये यहाँ तक चला आएगा। तो ये इस विधि को सम्मोहन विधि बोलते हैं। ये और ये हीट तब तक यहाँ तक यहाँ तक आएगा जब तक कि इस हीट के बराबर ये इस इसका जो हीट का इस, इस, जो है ये ये बराबर ना जाए। ये जब हीट ये दोनों एक जैसे बराबर ना जाए तब तक ये हीट यहाँ से यहाँ तक ये रन करता रहेगा। तो ये हो गया हम लोग का सम्मोहन विधि। अभी आता है सॉरी संचार, ये होता है हम लोग का संचालन विधि। यहाँ पे संचालन, ये हो गया संचालन विधि। सेकंड हम लोग आता है सम्मोहन विधि। और जो जो दूसरे सम्मोहन विधि में होता है, यानी कि मानिए कि यहाँ पर कोई भी एक जार ले लेते हैं हम लोग इसको, ठीक है। ये एक प्रकार का जार हो गया, I don't know sorry गलती हो गया। तो ये जो हो गया हम लोग का ये ये जार हो गया, ठीक है। अब इस जार में हम लोग क्या करते हैं, पानी डाल देते हैं, ठीक है। अब पानी डालने के बाद से यहाँ पर नीचे हम लोग देते हैं इसको बर्नर से इसको आग देते हैं। तो यहाँ पर जो ये यहाँ पर नियम ऐसा होता है कि ये जो ठंडा पानी होता है ये चला आता है नीचे चला आता है, और जो गर्म पानी होता है ये ऊपर चला आता है, ठीक है। क्योंकि जो भी गर्म चीज़ होता है वो ऊपर चला आता है और ठंडा जो होता है उसका वो नीचे चलाता है। तो ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहेगा और ये तब तक होता रहता है जब तक इसका तापमान इक्वल ना जाता है। यहाँ पर भी ये है कि जब तक यहाँ पर तापमान इक्वल ना हो जाए तब तक ये होता रहेगा, और यहाँ पर भी ये जब तक तापमान इक्वल ना हो जाए तब तक ये होता रहेगा। तो ये हो गया संचालन विधि, ये हो गया हम सम्मोहन विधि। उसके बाद से हम लोग आते हैं विकिरण विधि, ठीक है। विकिरण विधि, यहाँ पर विकिरण विधि, तो विकिरण विधि में ऐसा कुछ है कि बिना किसी माध्यम के, यहाँ पर कोई भी हम लोग का माध्यम नहीं होता है जिससे कि विजिबिलिटी हो और लेकिन Heat Transfer हो सकता है। I mean यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मानिए हम लोग का ये अर्थ हो गया, ठीक है, ये अर्थ हो गया, और यहाँ पर ये सन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर सन से जो लाइट आ रहा है तो यहाँ से लाइट के थ्रू आ रहा है, जबकि यहाँ पे बीच में बहुत बड़ा गैप है, फिर भी लाइट के थ्रू यहाँ पर हीट आ रहा है ना। तो ये जो है हीट यहाँ पर आ रहा है, तो ये हो गया हम लोग का सम्मोहन विधि। तो अभी हम लोग ये तीनों मेथड क्लियर हो चुका है।
सो आप लोगों को समझ आ चुका होगा कि refrigeration system में हीट को हम लोग ट्रांसफ़र करने के लिए कौन-कौन सी विधि को यूज करते हैं। अभी नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि थर्मामीटर क्या होता है और थर्मामीटर से हम लोग कैसे टेम्परेचर को देखते हैं। तो इस वीडियो को आप नीचे कंटिन्यू कर सकते हो।